इस वीडियो में हम Geography Class12th की Term-1 के most important MCQ देखने जा रहे हैं। तो जो फर्स्ट बुक से जो जो हमारे चार चैप्टर्स आ रहे हैं वो हैं मानव भूगोल, जो हमारा है प्रकृति और विषय क्षेत्र। पहला पार्ट है मानव भूगोल, प्रकृति और विषय क्षेत्र। दूसरा है विश्व जनसंख्या, तीसरा है मानव विकास यानी ह्यूमन डेवलपमेंट, और चौथा है प्राथमिक क्रिया यानी प्राइमरी एक्टिविटीज़। इसके अलावा जो सेकंड बुक से हमारे चैप्टर्स आ रहे हैं वो हैं जनसंख्या और प्रवास यानी माइग्रेशन, और मानव बस्तियां और वाटर रिसोर्स यानी जल संसाधन। तो इन आठ चैप्टर्स के हम most important MCQ देखने जा रहे हैं, जो कि एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से और एग्ज़ाम के पर्सपेक्टिव से जा-, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Geography Class12th के most important MCQ। Video start करने से पहले आप सभी के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। हिस्ट्री और Political Science के ऑलरेडी MCQ Term-1 के अपलोड कर दिए गए हैं, तो आप उन्हें जाकर ज़रूर देख लें, प्लेलिस्ट में आपको मिले। इनमें से कौन सा मानव भूगोल से संबंधित नहीं है? कुछ यहाँ पे दिए हुए हैं, उप क्षेत्र दिए हुए हैं, उन इनमें से बताना है कि कौन सा मानव भूगोल से संबंधित नहीं है। तो आंसर तो आप सभी देख चुके होंगे, स्क्रीन में नीचे लिखा हुआ है। ऑप्शन बी यानी मात्रात्मक क्रांति, क्षेत्रीय विभिन्नता संबंधित है, स्थानिक संगठन, अन्वेषण और वर्णन भी संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव भूगोल क्रियाशील मानव और अस्थायी पृथ्वी के परिवर्तनशील बंधों का अध्ययन है। ये किसने कहा था? तो ये कुमारी सैंपल जी ने कहा था। मानव भूगोल का जनक किसे कहा जाता है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो रेटजेल को मानव भूगोल का जनक कहा जाता है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट होगा। नव निश्चयवाद से संबंधित है, तो ग्रिफिन टेलर, ऑप्शन डी यहाँ करेक्ट है, ग्रिफिन टेलर नव निश्चयवाद से संबंधित है। निम्नलिखित में से कौन सा विद्वान मानव भूगोल से संबंधित नहीं है? तो बर्ट्रेंड रसल सैंपल भी संबंधित है, रेटजेल तो खुद ही जनक है मानव भूगोल के, और हंटिंगटन भी संबंधित है। दिए गए कथनों में से कौन सा मानव भूगोल का वर्णन नहीं करता? यानी मानव भूगोल का वर्णन नहीं करता, तो मानव भूगोल है समाकलनात्मक अनुशासन द्वैधता पर आश्रित, और ये मानव और पर्यावरण के बीच संबंधों का अंतर संबंधों का अध्ययन है। तो जो प्रौद्योगिकी का विकास फलस्वरूप समय का प्रासंगिक नहीं, ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट है, यहाँ पे गलत लिखा हो ऑप्शन सी आप देख लें, क्योंकि समा का एनसीईआरटी के बुक को अकॉर्डिंग ऑप्शन सी यहाँ करेक्ट होगा। और हालांकि यहाँ पे करेक्ट समाकलनात्मक अनुशासन है, लेकिन एनसीईआरटी की बुक के अकॉर्डिंग ऑप्शन सी करेक्ट है। आपको जो लिखना है वो लिख सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा मानव भूगोल की सूचना का स्रोत नहीं है? मानव भूगोल की सूचनाओं के कौन कौन से स्रोत हैं? यात्री का विवरण, प्राचीन मानचित्र, प्राचीन महाकाव्य। तो अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी यहाँ पे सी होना चाहिए, लेकिन डी यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है, प्राचीन महाकाव्य। प्रकृति और मानव के बीच पारस्परिक क्रिया का सबसे महत्वपूर्ण जो कारक है वो है टेक्नोलॉजी, यानी कि तकनीकी। ऑप्शन बी करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन सा मूल आवश्यकता से संबंधित है? मूल आवश्यकता से संबंधित है तो वो गृह निर्माण, घर का बनाना मूल आवश्यकता से संबंधित है।
जब मैं जेल से आया तो मेरी शादी अब बुढ़े
संभववाद की अवधारणा किस घटक को महत्वपूर्ण स्थान देती है? जो संभववाद की अवधारणा है वो मा जो प्रकृति की तुलना में मानव को अधिक महत्व देती है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट होगा, यहाँ पे गलत लिखा हुआ, ऑप्शन बी आप कर लीजिएगा, मानवीय घटक को।
तुमने
तो चलिए अब देखते हैं चैप्टर टू। तो जो हमारा चैप्टर टू है वो है विश्व जनसंख्या, फर्स्ट बुक है। इनमें से किस देश में जनसंख्या बढ़ने के बदले घटती जा रही है? तो बाल्टिक कंट्री है एक, एस्टोनिया, लातविया, लिथुआनिया। तो लाटविया है, वहाँ पे जो जनसंख्या है वो घटते जा रही है। निम्नलिखित में से किस देश की जनसंख्या सबसे अधिक है? ये सबसे सरल सा क्वेश्चन है, ये आप भी जानते होंगे कि किस देश की जनसंख्या सबसे अधिक है। तो वो है संयुक्त राज्य अमेरिका। निम्नलिखित यहाँ पे प्रश्न लिखा हुआ, नहीं तो यदि ना लिखा रहे निम्नलिखित तो चीन की सबसे ज़्यादा, उसके बाद भारत और फिर तीसरे नंबर पे अड़तीस करोड़ है जनसंख्या संयुक्त राष्ट्र अमेरिका यानी
कट जाती हाँ।
यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। निम्नलिखित में से किस एक महाद्वीप में जनसंख्या वृद्धि सर्वाधिक है? तो जो जनसंख्या वृद्धि सर्वाधिक है वो है अफ्रीका में, वहाँ पे टू परसेंट वृद्धि दर है जनसंख्या का।
किस्मत रही तो वो को भाग करो।
जनाकिकी संक्रमण सिद्धांत किसने दिया था? तो वो नोएस्टीन ने दिया था, जनाकिकी संक्रमण सिद्धांत। निम्नलिखित में से कौन सघन जनसंख्या वाला क्षेत्र है? तो सघन जनसंख्या वाला क्षेत्र है
बारी बारी।
भूमध्य रेखीय प्रदेश, दक्षिण पूर्व एशिया, ध्रुव नहीं है। यहाँ पे क्वेश्चन होना चाहिए, थोड़ी सी मिस्टेक हो गई, तो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट होगा, मरुस्थलीय क्षेत्र।
सघन जनसंख्या, हाँ ये करेक्ट है ऑप्शन सघन जनसंख्या मारुस्थल नहीं। निम्नलिखित में से कौन सा एक जनसंख्या परिवर्तन का कारक नहीं है? तो प्रवास, जन्म और मृत्यु, आवास जहाँ रहते वो जनसंख्या परिवर्तन का कारक नहीं है, तो ऑप्शन बी है करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन सा एक विरल जनसंख्या वाला क्षेत्र नहीं है? तो जो दक्षिण पूर्व भूमध्य क्षेत्रीय प्रदेश है वो विरल जनसंख्या वाला क्षेत्र नहीं है। इसका ऑप्शन करेक्ट एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग है दक्षिण पूर्व एशिया, तो आप इसे कर लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। प्रतिकर्ष और अपकर्ष कारक उत्तरदायी है प्रवास के लिए, हाँ ये प्रवास के लिए उत्तरदायी, तो करेक्ट ऑप्शन ए। सऊदी अरब में किस देश, किस दिशा के क्षेत्र में सबसे घनी आबादी प्राचीन काल से ही है? तो जो पश्चिम क्षेत्र, यदि आप कुछ मैप देखें यदि हम, तो ऐसा है कुछ
अपन तो दुख भरे आदमी। नहीं तो उनके नाने कमा रहे नहीं तो बहुत बुरा बन जाए
कुछ इस प्रकार ये। और इसका जो पश्चिमी इलाका यदि आप देखें तो यहाँ पे मक्का और मदीना है, तो आप इससे याद कर सकते हैं कि मक्का और मदीना में यानी पश्चिम में यहाँ पे आबादी ज़्यादा है, बाकी पूरा तो ये रेगिस्तान ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वर्ष आ के आसपास विकसित और विकासशील देशों में नगरीय जनसंख्या लगभग बराबर थी? तो लगभग 1970 में विकसित और विकासशील देशों में जो नगरीय जनसंख्या थी वो बराबर थी। निम्नलिखित में से कौन सा एक कौन सा एक सही तथ्य नहीं है? तो विगत पाँच सौ वर्षों में मानव जनसंख्या दस गुना से अधिक बढ़ी है, एकदम सही। जनाकी के संक्रमण में प्रथम अवस्था में जनसंख्या वृद्धि उच्च होती है, ये गलत होगा, हाँ ऑप्शन भी गलत है। तो क्या होता है, जो प्रथम अवस्था रहती है वहाँ पे जनसंख्या वृद्धि दर भी ज़्यादा होता है और जो मृत्यु दर वो भी ज़्यादा होता है, लेकिन उच्च बोला गया है तो यहाँ पे हम इसी को मान रहे हैं, ऑप्शन बी करेक्ट है। पाँच से छः अरब बढ़ने में सौ वर्ष लगे, विश्व की जनसंख्या का प्रतिवर्ष आठ करोड़ लोग जुड़ जाते हैं, तो ये सही है ऑप्शन। जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारकों में सबसे महत्वपूर्ण कारक कौन सा है यहाँ पे वो बताना है। तो जो स्थलाकृति है, स्थल यानी लैंड और कृति यानी फॉर्म, यानी कि लैंड फॉर्म। किस वर्ष विश्व की जनसंख्या छः अरब हुई? छः अरब जनसंख्या कब हुई थी? तो वो हुई थी उन्नीस सौ निन्यानवे में। तो ये थे हमारे चैप्टर टू के MCQ. अब हम देखेंगे मानव विकास यानी ह्यूमन डेवलपमेंट के MCQ.
तो आई होप आप अब स्क्रीन में देख पा रहे हैं मानव विकास जो फर्स्ट बुक का फोर्थ चैप्टर है, इसके पहले एक चैप्टर है मानव संगठन ह्यूमन कंपोजिशन, उसे डिलीट कर दिया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा मानव विकास का मूलभूत क्षेत्र है? मानव विकास का मूलभूत क्षेत्र है
बाहुबली तो कम है वो बड़े करे।
तो स्वास्थ्य, शिक्षा, संसाधन, ये तीनों चीज, शिक्षा, स्वास्थ्य, संसाधन, ये मानव विकास के मूलभूत क्षेत्र हैं। तो उपभोग सभी इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। निम्नलिखित में से कौन सा मानव विकास का स्तंभ नहीं है? समानता, सतत उत्पादकता। तो जो जनसंख्या है वो एक स्तंभ नहीं, समानता, सतत और उत्पादकता इसके तीन स्तंभ है। अब 2005 की रिपोर्ट के अनुसार विश्व में कितने देशों में मानव विकास का स्तर H D I zero point eight है? तो 57 देश हैं वर्ल्ड में जिसमें मानव विकास सूचकांक यानी कि H D I human development index zero point eight से भी कम है। निम्नलिखित में से कौन सा देश उच्च मानव विकास वाला नहीं है? तो नॉर्वे, अर्जेंटीना, जापान, मिन। तो मिन है, यहाँ पे मिस्र आना चाहिए, हालांकि टाइपिंग मिस्टेक है, मिस्र यानी कि जिसको English में बोला जाता है इजिप्ट, इजिप्ट मिस्र को, तो वो नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सर्वोच्च वर्णन करता है? तो गुण में धनात्मक परिवर्तन, गुण में धनात्मक परिवर्तन ये विकास का सर्वोच्चतम वर्णन करता है।
बैक नहीं है।
नेक्स्ट है मानव विकास सूचकांक 2005 के संदर्भ में विश्व की जनसंख्या निम्नलिखित में से कौन सी कोटि की थी? तो 127वें में था भारत। विकासशील देशों की जनसंख्या के सामाजिक ढांचे में विकास आवश्यकताओं की पूर्ति में कौन सा प्रकार संसाधन सहायक है? तो जो प्राकृतिक है वो सहायक है। निम्नलिखित में से कौन सा देश विकासशील है? जापान विकसित है, फ्रांस विकसित है, ऑस्ट्रेलिया विकसित है, नाइजीरिया विकसित नहीं है, वो एक विकासशील देश है। तो चलिए अब हम देखते हैं सेकेंड चैप्टर के MCQ, वो सॉरी लास्ट चैप्टर, इस बुक का लास्ट चैप्टर है जो Term-1 में आ रहा है, प्राइमरी एक्टिविटीज़ यानी प्राथमिक क्रियाएं। तो प्राथमिक क्रियाएं में है मेनली इसमें एक्सरसाइज से ही लिए गए हैं, जो most important questions लिए जाते हैं पहले लिए जाते हैं previous year से, यानी कि अब जितने भी दिख रहे हैं ना उनमें से जो स्टार्टिंग है वो previous year. उसके बाद है Sample paper, जो cbse Sample paper release करता है वो। इसके अलावा बुक के बैक एक्सरसाइज और ऐसे लगते हैं जिनके आने की संभावना एग्जाम में। Question MCQ that can come in exam, तो इन चार प्रकार के MCQ को मिलाकर यहाँ पे दिए गए हैं। ब्राज़ील में कॉफ़ी बागान को क्या कहा जाता है? तो वो कहा जाता है फेजेंडा, फेजेंडा कहा जाता है ब्राज़ील में कॉफ़ी के बागानों। निम्नलिखित में से कौन सी रोपण फसल नहीं है? रोपण फसल रबर है, चाय भी है, गन्ना भी है, तो चावल चावल, गेहूँ यहाँ पे ऑप्शन दिया होगा एक्सरसाइज में, तो आप उसे भी लिख सकते हैं क्योंकि जो गेहूँ है वो रोपण फसल नहीं है। ऑप्शन डी बैक एक्सरसाइज का ये क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी रोपण फसल नहीं है? तो ये करेक्ट, यहाँ पे करेक्ट प्रिंट ऊपर जो है वो थोड़ी सी मिस्टेक हो गई थी, तो आप सेकंड वाला छोड़ दीजिए। रोपण फसल नहीं है, यहाँ पे क्या पूछा गया, रोपण फसल नहीं है, यहाँ पे भी वही क्वेश्चन है। तो जो गेहूं है वो रोपण फसल नहीं है, और यहाँ पे भी करेक्ट ऑप्शन है, आप चावल भी लिखेंगे तब भी चल जाएगा।
दो सौ से लेके दो सौ
गेहूं की खेती के लिए आदर्श तापमान कितना होना चाहिए? जो गेहूं की खेती होती उसके लिए आदर्श तापमान कितना होना चाहिए? तो लगभग जो 10 से 20 सेंटीमीटर होता है उतना एनफ होता है, इतना ही लगभग ज़रूरत होती। विश्व, विश्व की आज विश्व में लगभग कितने लोग भरण पोषण चालबासी पशुचारण पर निर्भर हैं? तो आज भी 2 करोड़ लोग भरण पोषण चालबासी पर निर्भर हैं। चावल और धान की खेती संबंधित है तो वो गहन निर्वाह कृषि, गहन निर्वाह कृषि से संबंधित है। रबड़ का सबसे बड़ा निर्यातक देश कौन सा है? तो जो मलेशिया है वहाँ पे रबड़ भारी मात्रा में होता है, उत्पादित होता है, तो उस मलेशिया इसका सबसे बड़ा देश। कृषि के अंतर्गत हम इनमें से किसे लेते हैं? तो फसल उत्पादन, पशु उत्पादन, मत्स्य उत्पादन, इनमें सभी। तो इन सभी को हम लेते हैं, फल, फसल उत्पादन, पशुपालन और मत्स्य उत्पादन। कृषि के लिए इनमें से कौन सबसे अधिक उपयुक्त है? कृषि के लिए तो वो जो मैदान है वो सबसे ज़्यादा उपयुक्त। आप पहाड़ में खेती करने की सोचेंगे तो भी नहीं होगा, यदि पठार में सोचेंगे तब भी, लेकिन जो फ्लैट एरिया यानी कि जो मैदान है वहाँ पे काफ़ी आसानी से हम कृषि कर सकते हैं। कृषि निर्धारण कि किस कारक का भारत में ज़बरदस्त हाथ होता है? तो वो है वर्षा। किस फसल की खेती बुआई के समय कम तापमान चाहिए? तो जो गेहूं होती है उसको बुआई के समय कम तापमान चाहिए रहता है। जब उसको उगाने के उगाने का टाइम आता है, मतलब जब उग जाती है उस टाइम उसको ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है, तो तब वर्षा की ज़्यादा, लेकिन जब उसको बोते हैं तो उस टाइम कम जल की आवश्यकता होती है। किस फसल की खेती पहाड़ी ढालों पर की जाती है? तो जो चाय है उसकी खेती पहाड़ों पहाड़ी ढालों पर की जाती है। चाय का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो भारत। दुनिया में सबसे ज़्यादा चाय जो उगाता है वो भारत, और पूरी अपनी चाय वो ही पी जाता है। और दुनिया में सबसे ज़्यादा चाय का निर्यातक देश पूछा जाए तो वो श्रीलंका।
एक हजार
सोचिए एक छोटा सा देश श्रीलंका हमसे भी ज़्यादा चाय, हम हमसे बहुत कम चाय उत्पादित करता है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा निर्यात कर देता है। ऐसा क्यों है? क्योंकि वहाँ पे लोग चाय बहुत कम पीते हैं, लेकिन हम जितनी भी चाय उगाते हैं तो पूरी उसी को पी जाते हैं। आपने देखा होगा मेहमान आया तो चाय, घर में शाम हुई तो चाय, सुबह हुई तो चाय। तो इतना चाय हम पीते हैं कि हम जितना भी उत्पादित करते हैं उस पूरी चाय को हम ही पी जाते हैं, तो निर्यात बहुत कम कर पाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक भूमि उपयोग संवर्ग में नहीं है? तो जो मैदानी भूमि है वो भूमि उपयोग संवर्ग में नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा एक खाद्य फसल है? खाद्य फसल गेहूं है, शब्द से ही समझ आ सकता है खाद्य फसल। रबड़ किस प्रकार की कृषि की उपज है? जो रबड़ है वो है एक रोपण कृषि। रोपण कृषि कौन कौन सी है? तो अभी हमने पढ़ा चाय, रबर, ये सब क्या है? रोपण कृषि है, रबर। निम्नलिखित में से कौन सी एकल कृषि नहीं है? एक्सरसाइज का क्वेश्चन है। कौन सी एकल कृषि नहीं है? तो जो मिश्रित कृषि है वो एकल कृषि नहीं। इन कृषि के प्रकारों में से कौन सा एक कर्तन दहन कृषि का प्रकार नहीं है? तो आदिमकालीन निर्वाहक जो कृषि है वो कर्तन दहन का प्रकार नहीं है। इसमें बाकी जो है वो कर्तन दहन के प्रकार हैं। किस प्रकार की कृषि में खट्टे रसदार फलों की कृषि की जाती है? तो भूमध्य सागरीय कृषि, मेडिटेरियन फार्मिंग में या एग्रीकल्चर में खट्टे फलों की कृषि की जाती है। इन प्रदेशों में से किसमें विस्तृत वाणिज्यिक अनाज कृषि नहीं की जाती है? तो वो है अमेज़न बेसिन की। नेक्स्ट निम्नलिखित में से ये चैप्टर काफ़ी लंबा है, इसमें ज़्यादा MCQ मिलेंगे, तो सॉरी क्योंकि इसमें इतने सारे previous year questions मिले, उसके बाद बैक एक्सरसाइज के Sample पेपर के मिला के बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस हो गए हैं, तो हमें मोस्ट इंपॉर्टेंट लेने पड़े। जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट उन सभी को कवर अप करना है। इसलिए निम्नलिखित में से कौन सी एक कृषि का प्रकार विकास यूरोपीय औपनिवेशिक समूह द्वारा किया गया? तो जो रोपण कृषि थी उसको भारत में यूरोपीय औपनिवेशिकों द्वारा विकसित किया गया। फूल की कृषि कहलाती है पुष्प उत्पादन, फूल को ही पुष्प कहते हैं, तो पुष्प उत्पादन। निम्नलिखित में से किस देश में सहकारी कृषि का सफल परीक्षण किया गया है? तो सहकारी कृषि का सफल परीक्षण किया गया है वो है डेनमार्क। निम्नलिखित में से कौन सा एक देश गेहूं व चावल के अधिक उत्पादक की किस्म विकसित की गई है? तो वो है मैक्सिको और फिलीपींस। निम्नलिखित में से कौन सा एक रेशेदार फसल नहीं है? रेशेदार बोले तो कॉफ़ी, कपास है वो रेशेदार है, मेस्टा है, जूट है, वो रेशेदार फसलें हैं। शुष्क कृषि निम्न में से कौन सी फसल नहीं बोई जाती है? तो शुष्क कृषि में गन्ना, मूंगफली शुष्क है, रागी, ज्वार, ये सभी शुष्क। रसदार फसलें की कृषि संबंधित हैं भूमध्य सागरीय कृषि से। भूमध्य सागरीय कृषि खट्टे फल होते हैं वहाँ पे और रसदार फल होते हैं। तो I hope आपको ये MCQ अच्छे लगे होंगे। So at last thanks for watching the video. अब हम चलते हैं सेकंड बुक की तरफ। तो सेकंड बुक में जो चैप्टर है वो फर्स्ट चैप्टर है विश्व जनसंख्या। तो चलिए सेकंड बुक को स्टार्ट करते हैं, भारत लोक और अर्थव्यवस्था। तो ये आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, जनसंख्या वितरण, घनत्व वृद्धि और संगठन, जिसमें से संगठन यानी कंपोजिशन इस साल हटा दिए गए। सन 2001 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या निम्नलिखित में से कौन है? तो जो भारत की 2001 में जनगणना जनसंख्या थी वो थी 102 करोड़ पॉइंट आठ दशमलव आठ करोड़। निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में जनसंख्या का घनत्व सर्वाधिक है? तो जो पश्चिम बंगाल है। देखिए दो क्वेश्चंस इनको थोड़ा समझना जरूरी। जो 2001 में है, यदि ये पूछा जाए कि किस राज्य में जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है, तो वो 2001 की जनगणना के अनुसार बंगाल, पश्चिम बंगाल होगा। 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार है। तो अभी भी आए तो बिहार लिखना है, और 2001 की जनगणना के अनुसार पूछा जाए तो आपको क्या लिखना है? पश्चिम बंगाल। सन 2001 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में नगरीय जनसंख्या का अनुपात सर्वाधिक है? तो जो हमारा महाराष्ट्र है वहाँ पे नगरीय जनसंख्या, महाराष्ट्र गलत ऑप्शन लिख दिया, तमिलनाडु। पहले नंबर पे है गोवा। यदि आप देखें तो गोवा छोटा है, लेकिन वहाँ पे जो शहरी जनसंख्या का अनुपात है सबसे ज़्यादा है। लेकिन 2001 की जनगणना के अनुसार पूछा जाए तो यहाँ पे तमिलनाडु करेक्ट ऑप्शन होगा। यहाँ पे थोड़ी सी टाइपिंग मिस्टेक हो गई है, तो करेक्ट ऑप्शन है तमिलनाडु। ये बैक एक्सरसाइज का निम्नलिखित में से कौन सा एक समूह भारत के विशालतम भाषाई समूह, यानी कि कौन सा समूह जो भा, एक ही भाषा बोलता है ज़्यादातर, तो वो है भारतीय आर्य समूह। क्षेत्रफल और जनसंख्या के अनुपात को क्या कहते हैं? जो क्षेत्रफल और जनसंख्या का अनुपात हो तो उसको कहेंगे जनसंख्या संगठन। 2001 की जनगण जनसंख्या उत्तर प्रदेश में कितनी थी? दो हज़ार एक, दो हज़ार एक, I am sorry, दो हज़ार एक में उत्तर प्रदेश की जनसंख्या कितनी थी? तो वो थी 16 करोड़ के आसपास। तो यहाँ पे देख सकते हैं 16 करोड़ साठ लाख बावन हज़ार आठ सौ उनसठ। भारत में सबसे पहली जनगणना कब हुई थी? तो 1971, 1901 लिखा हुआ है, ये भी करेक्ट मान सकते हैं, लेकिन 1971, 1871 ज़्यादा एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग यही लिखा हुआ है बुक में, लेकिन आप इसी को लिखिए, यहाँ जो करेक्ट है 1901, यही ज़्यादा मोस्ट ऑफ अप्रोप्रिएट है। किस अवधि में जन जनसंख्या वृद्धि का ह्रास हुआ, यानी कि, कि कौन सी अवधि थी जिसमें जनसंख्या नीचे गिरी, कम हुई? तो वो थी 1911 से 1921। उन्नीस सौ नाइनटीन नाइन्टी वन में जनसंख्या जनगणना के अनुसार भारत में पुरुष श्रमिकों की जनसंख्या कितनी थी? तो लगभग जो इक्यावन पॉइंट बासठ, इक्यावन दशमलव बासठ प्रतिशत थे वो पुरुष प्रवास करने वाले थे। भारत में ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत है, जो गांव के लोग हैं उसका प्रतिशत है बहत्तर। ये 2001 के अकॉर्डिंग थी। 2001 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी है? तो अभी हमने डिस्कस किया 102.8 करोड़। देखिए पॉइंट के बाद थोड़ा बहुत हो सकता है क्योंकि बैक एक्सरसाइज में अलग दिया था और जो लास्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर था ना cbse का, उसमें वहाँ पे यहाँ ये दिया था, तो मैंने दोनों क्वेश्चंस ले लिए। आपको जो जो सही लगे आप वो लिख सकते हैं, हालांकि दोनों ही सही हैं। कि किस दशक में नगरीय जनसंख्या का अनुपात सबसे कम है? तो दो हज़ार नाइनटीन हंड्रेड वन से लेकर नाइनटीन हंड्रेड इलेवन। जो व्यक्ति वर्ष में एक सौ तिरासी दिन लाभकारी कार्य करता है उसे कहते हैं मुख्य कामगार। देखिए तीन प्रकार के कामगार होते हैं। एक होता है मुख्य कामगार जो एक सौ तिरासी दिन काम करते हैं, जो एक सौ तिरासी दिन से कम काम करता है तो उसको कहते हैं सीमांत कामगार, और जो कुछ भी नहीं करता है मतलब उसको कहते हैं बेरोजगार कामगार। किस दशक में नगरीय जनसंख्या की वृद्धि सर्वाधिक? इसके पहले पूछा गया था कि कौन सा दशक था जिसमें नगरीय जनसंख्या सबसे कम बढ़ी थी। यहाँ पूछा जा रहा है कि नगरीय जनसंख्या सबसे ज़्यादा किस वर्ष थी, तो 1991 से लेकर 2001। भारत में जनसंख्या पिरामिड का आधार कैसा है? तो चौड़ा है आधार जो है। प्रजनन आयु की सीमा क्या है? तो प्रजनन आयु की सीमा जो है वो 15 से उनचास है। ऑप्शन बी यहाँ करेक्ट होगा। श्रमजीवी का अर्जक वर्ग की आयु सीमा क्या है? जो श्रमजीवी है उसके अर्जक वर्ग की आयु सीमा क्या है? तो 15 से उनसठ। भारत में श्रमिकों का प्रतिशत कितना है? तो 33% भारत में वो है श्रमिक। प्रति हजार पुरुषों की तुलना में स्त्रियों की जनसंख्या कहलाती है लिंग अनुपात। कम श्रमिकों, कम श्रमिक बल वाले प्रदेश में कुल श्रमिक जनसंख्या कितनी है? तो 25 से 35% लगभग। बौद्ध धर्म की जन्म स्थान कहाँ है? तो यहाँ पे देश के नाम दिए गए हैं, तो भारत है बौद्ध धर्म का जन्म स्थान। सिख धर्म भारत में कितने वर्ष पुराना है? तो जो सिख धर्म है वो लगभग 500 वर्ष पुराना है, हम अप्रॉक्स ले सकते हैं। भारतीय समाज को कितने वर्गों में बांटा जाता है? तो चार, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। भारतीय भाषाओं को कितने परिवारों में बांटा गया है? तो तीन। उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जाति की जनसंख्या कितनी है? तो वन टू नाइन्टी टू लाख। तो इससे ज़्यादा क्वेश्चंस लिए क्योंकि इससे बहुत पूछे गए हैं, इससे ना बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे गए हैं previous year में, इसलिए मेनली मैंने ज़्यादा ली हूँ, तो उसके लिए सॉरी यदि आपको ये लंबा लगा हो। आप इनमें से कोई भी कर सकते हैं, स्टार्टिंग कर लें तो ज़्यादा अच्छे रहेंगे। स्टार्टिंग में ही previous year और Sample paper के लास्ट में कुछ एडिशनल बनाए गए हैं, लास्ट की सेवन।
तो हमारा जो सेकंड भारत लोग और अर्थव्यवस्था का, उसका ये सेकंड चैप्टर है प्रवास, यानी प्रवास प्रकार और परिणाम। इसके बाद हम दो चैप्टर और देखेंगे, मानव बस्तियाँ और जल संसाधन। फिर Term-1 का पूरा सिलेबस की सारे MCQ हमारे ख़त्म हो जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा भारत में पुरुष प्रवास का मुख्य कारण है? तो जो काम और रोजगार है, ये मंथली टेस्ट में भी आया था और Sample पेपर में भी दिया है और बैक एक्सरसाइज का भी ये क्वेश्चन है। काम और रोजगार। निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वाधिक आप्रवासी, सर्वाधिक संख्या में आप्रवासी जाते हैं? तो जो उत्तर प्रदेश है वहाँ पे सर्वाधिक जनसंख्या में आप्रवासी जाते हैं। भारत में प्रवास की निम्नलिखित में से कौन सी धाराएं पुरुष प्रधान? जब भी पुरुष प्रधान धाराएं हों तो वो गांव से शहर होंगी, ग्रामीण से नगरीय, और जब भी स्त्री प्रधान धाराएं हों तो ग्राम से ग्राम, यानी गांव से गांव। तो यहाँ पे ऑप्शन होगा सी करेक्ट, ग्राम से नगरीय। निम्नलिखित में से नगरीय समूहन में प्रवासी जनसंख्या का अंश सर्वाधिक है, तो वो है मुंबई नगरीय समूहन। यदि प्रवास राज्य की सीमा के बाहर हो तो उसे कहते हैं अंतरराज्यीय प्रवास। अंतरराज्यीय प्रवास। एक स्थान से दूसरे स्थान पर लोगों के स्थानांतरण कहलाता है प्रवास। यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है प्रवास, ये गलत लिखा हुआ, प्रवास कहलाता है। स्थानांतरण ही खुद ही वर्ड यहाँ दे दिया तो होगा नहीं, वितरण भी नहीं हो सकता और अपकर्ष भी नहीं। प्रवास होता है
तो फिर अपनी जबलपुर
गांव से गांव, गांव से गांव, गांव से शहर या शहर से शहर, तो उपरोक्त सही प्रवास तो सभी जगह होता है।
काले धंधे के साथ करता तो धान
नेक्स्ट चैप्टर है मानव बस्तियां। इसके बाद है लास्ट चैप्टर, वो है जल संसाधन यानी वाटर रिसोर्स। निम्नलिखित में से कौन सा नगर नदी तट पर अवस्थित नहीं है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, previous year में बार बार रिपीट हुआ है। तो कौन सा है? भोपाल। भोपाल जो है वो किसी भी नदी के किनारे स्थित नहीं है, हालांकि थोड़ा दूर से मतलब आसपास के जिलों से नर्मदा नदी बहती है। भारत की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता नगर की परिभाषा का अंग नहीं है? तो जो 75% से अधिक जनसंख्या प्राथमिक खंड में संकलन होगा, संलग्न होना, तो ये जो है वो इसका अंग नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पर्यावरण को परिक्षिप्त ग्रामीण बस्तियों की अपेक्षा नहीं की जा सकती? तो गंगा का जलोढ़ में जलोढ़ मृदा। निम्नलिखित में से नगरों का कौन सा वर्ग अपने पदानुक्रम के अनुसार क्रमबद्ध है? तो वो जो बृहत मुंबई, कोलकाता और दिल्ली, चेन्नई।
इक्यावन वोट
पास पास बने घरों वाली लंबी बस्ती को क्या कहेंगे? पास पास बने घर हैं और एक लंबी बस्ती। यहाँ पे देखिए आप स्क्रीन में, ये मतलब ये जो घर है वो पास पास बने और एक लंबी बस्ती है। ये जो लंबी बस्ती और इसी में पास पास घर बने और एक लंबी बस्ती है, तो इसे कहेंगे गुच्छी।
चालीस चार सौ पैंतीस
गुच्छी। 500 से कम जनसंख्या के आकार के गांव में ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत है कितना है? तो वो है लगभग 16.8 परसेंट। संपूर्ण भारत में गांवों के बीच औसत दूरी कितनी है? तो लगभग दो सौ बावन किलोमीटर है। सामान्य आकार के घरों के समूह को क्या कहते हैं? तो बस्ती कहते हैं। भारत में सुदूर वनों की एकाकी झोपड़ी या कुछ झोपड़ियों के समूह में पाई जाने वाली बस्तियों को क्या कहते हैं? परिक्षिप्त बस्तियां। दूर दूर तक बिखरे कुछ घरों के समूह को क्या कहते हैं? तो पुरवा कहते हैं। ग्रामीण बस्तियों के क्रियाकलाप किस प्रकार के हैं? जो ग्रामीण बस्तियां वहाँ के क्रियाकलाप किस प्रकार के? तो प्राथमिक क्रिया से संबंधित। आक्रामकों, डाकुओं और जंगली जानवरों की सुरक्षा कौन से है? तो सुरक्षा कारक है एक। किस मार्ग, नदी या नहर के किनारे बसे गांवों की आकृति कैसी होती है? तो रैखिक होती है। दो नदियों के बीच या दो सड़कों के बीच बसे गांवों और कस्बों की आकृति कैसी होती है? तो वो त्रिभुजाकार होती है। अब हम देखने जा रहे हैं जल संसाधन। निम्नलिखित में से जल किस प्रकार का संसाधन है? जो जल है वो किस प्रकार का संसाधन है? तो जल जो है वो एक चक्रीय संसाधन है। निम्नलिखित में से किस नदी में सबसे ज़्यादा पुनःपूर्ति योग्य भौम जल उपलब्ध है? तो जो गंगा नदी है वो वहाँ पुनर्पूर्ति योग्य भौम जल उपलब्ध है।
ये तो दिल्ली में भी बत्तीस में हो।
घन किलोमीटर में दी गई निम्नलिखित जनसंख्याओं में से कौन सी जनसंख्या भारत की कुल वार्षिक को दर्शाती है? तो लगभग तीन हजार सही है यहाँ पे। दक्षिण दक्षिण भारतीय राज्यों में से किस राज्य में भौम जल का उपयोग कुल भौम जल से संभवतः से ज़्यादा होता है?
पत्थर मार दिख रहा है।
तो जो है वो तमिलनाडु। देश में प्रयुक्त कुल जल का सबसे अधिक समानुपात निम्नलिखित सेक्टरों में से किस सेक्टर में है? तो वो है सिंचाई। भारत में कुल आपूर्णीय भौम जल की क्षमता कितनी है? तो वो है four three three point nine अरब टन मीटर। हीराकुंड बांध किस नदी पर बना है? ये क्वेश्चन आया तो नहीं अभी तक, लेकिन इसके आने की संभावना जरूर है। तो वो बना हुआ है महानदी पर, क्योंकि ये सैंपल पेपर में था शायद।
नाइनटीन उन्नीस सौ निन्यानवे से दो हज़ार में कुल सिंचित क्षेत्र कितना था?
आपका टेस्ट
तो आठ, एट पॉइंट फोर्टी सेवन करोड़।
ग्यारह सौ।
भारत में सर्वाधिक उपयोग योग्य जल क्षमता वाली नदी कौन सी? तो गंगा है। वर्षण से प्राप्त जल कैसा होता है? जो वर्षा से प्राप्त जल कैसा होता है? तो लवणीय होता है, अलवणीय यानी कि लवणीय यानी खारा, नमक भरा हुआ, और अलवणीय यानी खारा। गंगा भारत के किस क्षेत्र से बहती है? तो जो गंगा है उत्तर, दक्षिण, पश्चिम, पूर्व, पश्चिम या मध्य, तो उत्तर में बहती है मेनली। भारत में कितनी नदियाँ और उसकी सहायक नदियाँ हैं? तो भारत में दस हजार तीन सौ साठ नदियाँ हैं। वर्षा का जल बहा बहकर नदियों, झीलों और तालाबों में चला जाता है, उसे क्या कहते हैं? तो पृष्ठ पृष्ठीय कहते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। At last thanks for watching the video. Please इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।